प्रकार के क्वेश्चन भी आपने एग्जाम में बहुत बार देखे होंगे दोस्तों। देखो 50 लीटर मिश्रण में दूध पानी तीन अनुपात दो के अनुपात में यदि 5 लीटर पानी मिला दें तब दूध और पानी का अनुपात क्या रहेगा। दोस्तों इसको बिल्कुल इजीली कर लीजिए, कुछ नहीं करना। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको पता है इसको 50 लीटर है, 50 लीटर दूध और पानी है, यानी मिल्क और वाटर, ये दोनों कितना है, 50 लीटर है। तो इनका अनुपात क्या है, तीन अनुपात दो। अब इनको अनुपात को डिवाइड करना है, इसको तो कैसे करते हैं आपको पता ही होगा। क्या करना, पहले अनुपातों का योग, यानी अनुपातों का योग कितना हो जाएगा 5, और जिस अनुपात का ज्ञात करना उसको ऊपर लिख दो, इंटू पचास कर दो, तो इनका योग कितना हो जाएगा 5, और 5 का इसमें कितनी बार जाएगा 10 बार, यानी 20 लीटर। 20 लीटर आपका हो गया दूध और 30 लीटर हो गया पानी। ये कैसे हुआ आपको पता ही है ना, दो बट आपको जिसका भी ज्ञात करना है उसका ऊपर लिख दो दो, यानी यहाँ पर हमको किसका ज्ञात करना है दूध का, तो दूध ऊपर लिख दिया और नीचे अनुपातों का योग इंटू जितना दिया हुआ उस मात्रा में से डिवाइड कर लो। अगर हम डिवाइड करेंगे इसको तो कितना आ जाएगा, 3 और 2 जुड़ के कितने हो जाएंगे 5, 5 का इसमें डिवाइड करेंगे तो 10, 10 इसकी वैल्यू आ गई। तो यानी 10 इंटू जो अनुपात है इसको MULTIPLY कर लो, 3 से अगर 10 को MULTIPLY करेंगे कितने हो जाएंगे 30, और 2 से MULTIPLY करेंगे तो हो जाएंगे 20। तो यानी इसमें अभी प्रेजेंट टाइम में कितना दूध है, अभी प्रेजेंट टाइम में मिश्रण में दूध और पानी, यानी दूध है 30 लीटर और पानी है 20 लीटर। अब इसमें बोल रहे हैं कि अब इसमें 5 लीटर पानी और मिला दे, तो अभी प्रेजेंट टाइम में इसमें यह है, इसमें 5 लीटर और पानी मिला देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, दूध तो रहेगा 30 का 30 और पानी हो जाएगा 25। तो फिर इनका अनुपात क्या होगा, फिर इनका अनुपात क्या हो जाएगा, 30 और 25 का अनुपात देख लो क्या हो जाएगा, 5 का इसमें 6 बार, 5 का इसमें 5 बार, छः अनुपात पाँच, इनका फिर बाद में ये अनुपात हो जाएगा दोस्तों। ये बिल्कुल इजी वाले क्वेश्चन है, इनको आप आसानी से ध्यान से करें दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार का जो क्वेश्चन रहता है इसको बहुत ही हार्ड क्वेश्चन मानते हैं और कई लड़के इसको बार बार करने के बावजूद भी नहीं कर पाते हैं। आज आपको मैं इसको बिल्कुल आसानी से कैसे करते हैं छोटा सा एक तरीका बताऊंगा। अब कोई भी इस प्रकार का क्वेश्चन कर लोगे कि एक थैले में एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पैसे के सिक्कों का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात पाँच है, यदि कुल धन एक सौ पच्चीस रुपये हैं तो पच्चीस पैसे के सिक्के कितने हैं, पच्चीस पैसे के कितने सिक्के हैं। क्वेश्चन पूरा मैं कर रहा हूँ, इसमें लिखा हुआ उससे आगे। तो दोस्तों इस प्रकार का क्वेश्चन अब आप देखते ही कर दोगे बिल्कुल आसानी से। करना क्या है, पहले इधर लिख लेना एक रुपया, इधर लिखना आपका पचास पैसे और इधर लिखना आपको पच्चीस पैसे, ठीक है। अब इनका जो नीचे वाला जो ये अनुपात है ये इनके नीचे लिख देना तीन, इधर कितना है चार और इधर लिखना है पाँच। कुछ नहीं करना, सीधी सी एक छोटी सा काम करना है, उसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है और आप क्वेश्चन आसानी से कर लो। करना क्या है, देखो अगर मान लो तीन सिक्के आपके पास में एक रुपये के, एक रुपये के तीन सिक्के, तो आपके पास में रुपये कितने हो जाएंगे, तीन ही रुपये हो जाएंगे ना।
अब आपके पास में चार सिक्के, ये सिक्कों का अनुपात दिया हुआ है, ठीक है, क्वेश्चन में लिखा हुआ है साफ साफ सिक्कों का अनुपात। इधर देखो क्वेश्चन में साफ साफ लिखा है सिक्कों का अनुपात, तो ये सिक्कों का अनुपात यानी इतने सिक्के हैं आपके पास। तो मुझे बताओ आपके पास में चार सिक्के हैं पचास पैसे के, तो रुपए कितने हुए? वो दो रुपये हुए ना, तो बस ये दो रुपये लिख दो। अब आपके पास में पच्चीस पैसे के पाँच सिक्के हैं, तो कितना हो जाएगा रुपये? एक पॉइंट दो पाँच, एक पॉइंट दो पाँच ही होगा ना। पच्चीस पैसे के अगर आपके पास में पाँच सिक्के हुए तो एक रुपये पच्चीस पैसे हुए वो पूरे। अब आगे कुछ नहीं करना, बस इनको आपको जोड़ के इनका अनुपात मान लेना कि ये आपका अनुपात है, और इस रूप से अब इनको आपको अनुपात बनाना। अनुपात कैसे बनेगा? इधर तीन, इधर दो, इधर एक पॉइंट, देखो इधर तीन, इधर दो, इधर एक पॉइंट पाँच। अब करना क्या है, इसके बाद में पॉइंट के बाद में दो है ना, तो इसको हटाने के लिए क्या करना है, इन दोनों पे जीरो लगा दो, बस हो गया, ये पॉइंट हट गया। पच्चीस से डिवाइड करो, कितनी बार जाएगा? बारह बार, आठ बार और पाँच बार, ठीक है। अब ये आपके अब रुपये हो गए हैं, ये सिक्के नहीं रहे, अब क्या हो गए, ये आपने रुपये बना लिए इनको, ये हो गया आपके अब रुपये। तो जब आपके रुपये बन गए इनको, तो बारह प्लस आठ प्लस पाँच बराबर कितना दिया हुआ है, ये अनुपात है आपके किसका, रुपयों का, बराबर दिया हुआ आपको एक सौ पच्चीस रुपये। तो अब करना क्या है, एक सौ पच्चीस बटा पच्चीस, पच्चीस कौन से, बारह आठ बीस और पाँच पच्चीस, बराबर x की वैल्यू आ जाएगी। जो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच। अब आपको जितने भी रुपए निकालने हैं, तो एक रुपये के टोटल कितने रुपए हो जाएंगे, पाँच से मल्टीप्लाई कर लो, बारह पाँच की साठ रुपये तो एक रुपये के सिक्के हैं, आठ पंजे चालीस, ये चालीस कितने के हैं, जो दो पचास पैसे के हैं रुपए हैं, और पाँचम पच्चीस, पच्चीस रुपये आपके पास में किसके हैं, पच्चीस पैसे के सिक्के के रूप में। तो पच्चीस रुपये हैं, पच्चीस रुपये हैं, तो इसके सिक्के कितने हो जाएंगे पच्चीस पैसे के, भाई एक रुपये में चार सिक्के होते हैं, तो पच्चीस रुपये में कितने हो जाएंगे, सौ सिक्के, पच्चीस रुपये में सौ सिक्के हो जाएंगे ना, तो सौ सिक्के ये आपका आंसर हो गया। बस बिल्कुल इजीली कर सकते हो, इसमें कुछ भी हार्ड नहीं है, आप फालतू इसको सोचना नहीं, जिस रूप से मैंने किया इस रूप से आप एक बार करके देखिए, फिर नहीं होता तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, फिर मैं आपको और इसको ईजी कैसे करते हैं या इसके और क्वेश्चन करके दिखाऊंगा आपको।